आज का पंचांग। आज का दिन है रविवार का, दिनांक छब्बीस february दो हज़ार तेईस, शुक्ल पक्ष, हिंदू मास फाल्गुन, तिथि सप्तमी, नक्षत्र कृतिका रहेगा। आज का योग है इंद्र और करण गर रहेगा। आज के खास दिन पर सूर्य कुंभ राशि में रहेंगे और चंद्र वृष राशि में रहेंगे। आज का अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगा। आज का राहुकाल शाम चार बजकर तिरपन मिनट से शाम छह बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा। आज का दिशाशूल पश्चिम की तरफ रहेगा, तो फिलहाल इस ओर की यात्रा टाल दें। आज के दिन पर विशेष क्या है? आज विशेष है भानु सप्तमी। आज का महा उपाय है, आज सूर्य देव को लाल रंग का फूल जरूर अर्पित करें। मेष राशि वालों, आज का दिन अच्छा रहेगा। घर में उत्साह का माहौल रहेगा। अपने कामों से ही मतलब रखें। अधिकारी आपके कामों की तारीफ करेंगे। वृष राशि वालों, रुका हुआ पैसा वापस मिल सकता है। परिवार में बेहतरीन तालमेल बनाकर रखें। अपनी चीजें व्यवस्थित रखें, अनुशासित रहें। संबंधों में चल रहा मनमुटाव दूर होगा। मिथुन राशि वालों, दिनचर्या में कुछ सकारात्मक बदलाव आएगा। पुराने मतभेदों को सुलझा लेंगे। समय और पैसा नष्ट न करें। परिवार में खुशनुमा माहौल बना रहेगा। कर्क राशि वालों, आज दिन का घर की देखरेख में बीतेगा। कोई शुभ समाचार मिल सकता है। वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं, अधिकारियों से मदद मिलेगी। सिंह राशि वालों, घर में नजदीकी मेहमानों का आगमन होगा। कोई कार्य पूरा हो जाने से मन प्रफुल्लित रहेगा। कर्मचारियों का भी भरपूर सहयोग बना रहेगा। पारिवारिक वातावरण सुखद रहेगा। कन्या राशि वालों, कोई पुराना विवाद हल होगा। गुस्सा आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है। स्टाफ के बीच कुछ राजनीति जैसा माहौल बनेगा। प्रेम संबंध उजागर हो सकते हैं। तुला राशि वालों, कोई अधूरा काम पूरा होगा। फिजूल खर्ची पर नियंत्रण रखें। व्यवसायिक संबंध मजबूत होंगे। दोस्ती प्रेम संबंधों में तब्दील हो सकती है। वृश्चिक राशि वालों, विवाह संबंधी अच्छा प्रस्ताव आ सकता है। दिनचर्या अस्त व्यस्त होगी। मनोरंजन संबंधी व्यर्थ कार्यों में पड़कर अपने करियर के साथ समझौता न करें। पारिवारिक वातावरण सुखद बना रहेगा। धनु राशि वालों, लंबी यात्रा के भी योग बन रहे हैं। कोई समस्या परिवार के लोगों के सहयोग से हल होगी। उच्चाधिकारियों का दबाव बना रहेगा। संबंधों में मधुरता और प्रेम बना रहेगा। मकर राशि वालों, अपने परिवार को प्राथमिकता दें। घर का माहौल और अधिक खुशनुमा बनेगा। खर्चों में कटौती करनी पड़ेगी। चुनौतियों से घबराएं नहीं।
कुंभ राशि वालों, रुका हुआ पैसा वापस मिलेगा। बच्चों का मनोबल भी बढ़ेगा। भाव में धैर्य और संयम रखना जरूरी है। घर में संबंधियों की आवाजाही रहेगी। मीन राशि वालों, कुछ समय एकांत में व्यतीत करें। परिवारजनों के साथ विचार विमर्श करने से समाधान मिलेंगे। पारिवारिक माहौल सुखद रहेगा। मन में उमंग व खुशी रहेगी।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।